MH one news देख रहे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं DEEPAK ARORA। बहुत स्वागत है आप सब लोगों का हमारे इस खास कार्यक्रम TALK OF THE TOWN में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हम TALK OF THE TOWN में बात करते हैं उन लोगों के साथ, उनकी जिंदगी को जानने की कोशिश करते हैं, उनकी जिंदगी जो ना केवल अपने लिए इंस्पिरेशन रही, अपने लिए प्रेरणा रही, ना जाने कितने लाखों करोड़ों लोगों के लिए उनकी जिंदगी प्रेरणा रही। आज हमारे साथ इस खास कार्यक्रम के अंदर जो शख्सियत मौजूद है, किसी परिचय के मोहताज नहीं है, एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर है, बिजनेस कोच है, मोटिवेशनल स्पीकर है, and the list goes on and on and on. ना जाने कितनी कंपनीज को, कितनी एमएनसीज के सीईओज को वो ट्रेन करते हैं, कितनी कंपनीज को वो एडवाइस करते हैं। लेकिन दोस्तों, आज हमारा सेटअप देखकर आप समझ रहे होंगे कि आज इस कार्यक्रम, इस इंटरव्यू के अंदर जो मकसद है, दैट इज समथिंग डिफरेंट। आप किसी भी काम को करें, जिंदगी में कोई भी काम करें, उसके लिए मेंटली और फिजिकली फिट होना उतना ही जरूरी है। तभी आप अपने काम के अंदर हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे और आप अपने काम में, अ, सक्सेसफुल हो पाएंगे और प्रॉस्पर कर पाएंगे। हमारे साथ जो मैंने आपसे चर्चा की, जो मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया, हमारे साथ जो आज खास मेहमान के तौर पे मौजूद हैं, none other than doctor VIVEK BINDRA। Doctor Bindra, a very warm welcome to TALK OF THE TOWN।
धन्यवाद दीपक जी। MH1 के सारे दर्शकों को मेरी तरफ से शुभकामनाएं।
Doctor Bindra, the first question comes in my mind. आपने जिंदगी में हर तरह की कामयाबी जिंदगी में देखी, लेकिन आप अगर आज बात करें बिजनेस कोच के साथ साथ जो आपकी फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन हुई है, क्या आप बिजनेस कोच के साथ साथ आप फिटनेस कोच भी बनने वाले हैं?
नहीं नहीं, मैं बिजनेस कोच था, बिजनेस कोच हूँ, बिजनेस कोच ही रहूँगा, वो मेरी आइडेंटिटी है। फिटनेस मैंने बिल्ड करी ताकि मैं बिजनेस कोचिंग और अच्छे से कर सकूँ, बिजनेस कंसल्टिंग और अच्छे से कर सकूँ। मैं देश के सारे टॉप कॉर्पोरेट्स को, एमएसएमईज को, एसएमईज को सिखाता रहा हूँ कि बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप के द्वारा अपने आप को और देश को कैसे आगे बढ़ाया जाए। फिटनेस क्यों बिल्ड करी? इसीलिए बिल्ड करी ताकि इस काम को और अच्छे से कर सकूँ।
जी डॉक्टर बिंद्रा, एक बात और जो निकल कर आती है, अगर आज के टाइम में बात करें कि दो किलो, पाँच किलो या you know एक सर्टेन अमाउंट ऑफ वेट भी रिड्यूस करना हो तो it takes a lot of doing, it takes a lot of efforts. आपने बहुत ही कम समय के अंदर लगभग पच्चीस से तीस केजी आपने कम किया, ये कैसे कर पाए आप?
थोड़ा नॉलेज होना चाहिए, साइंस समझ में आनी चाहिए कैसे करना चाहिए। कभी भी वेट कम करना उसमें तीन चीज़ें हैं, पहला फैट, दूसरा मसल, तीसरा वाटर। तो वेट कम करते वक्त ऐसा ना हो जाए कि आप फैट कम करते करते मसल कम कर दें या वाटर कम कर दें।
फैट डेड होता है, मसल लाइफ होती है। आप देखेंगे आपकी बाइसेप में आप मसल हिला सकते हो, लेकिन आप फैट को हिला नहीं सकते अपने आप। अपने बॉडी बिल्डर्स को देखा होगा, यूं चेस्ट हिलाते हैं, ऊपर नीचे कर लेते हैं, वो बिना हाथ लगाए, वो मसल है। मसल जिंदा होता है, फैट मुर्दा होता है। तो अगर आपको वेट कम करना है, इंटेलिजेंटली जानना है कि मेरे लिए कितना कार्डियो ठीक है, कितना स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, वेट ट्रेनिंग ठीक है, तो मैंने उसे करने के लिए बड़ा बैलेंस बना के रखा। बॉडी का मसल परसेंटेज लूज नहीं होने दिया, फैट परसेंटेज कम करते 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 अब एक एथलेटिक बॉडी हो गई है। आज मेरा फैट परसेंटेज लगभग चौदह के आसपास चल रहा है।
That is very important thing Doctor Bindra जो आपने इसमें मेंशन किया, बिकॉज लोग वेट कम करने के लिए जाते हैं बट दे एग्जैक्टली वो समझ नहीं पाते कि किस प्रपोर्शन में वेट कम करना है। So I I guess that that is a very important thing which you have shared with our viewers also. मैं एक चीज़ और डॉक्टर बिंद्रा जानना चाहूँगा कि आपने सेल्फली ये कब रियलाइज़ किया कि अब आपको वेट कम करना चाहिए? कोई किसी ने आपको इंस्पायर किया या ये मन में आपके विचार कैसे और कब आया?
मन में विचार पहले से था, पर फोर्टी की एज हो गई थी। अब मैंने सोचा अब मैं समय निकालूंगा और अपने आप को समय दूंगा। कोविड के बाद मैंने फिटनेस पे काम करना शुरू कर दिया था। इस साल जो बीता साल गया, पिछला फाइनेंशियल ईयर, उसमें मैंने फिर इसके बाद निर्णय ले। देखिए लाइफ जो है ना, डिस्कशन से नहीं डिसीजन से बदलती है।
जी। एब्सोल्युटली,
ज़िंदगी में जब भी कोई बड़ा परिवर्तन आया वो धीरे धीरे नहीं आया, अचानक आया।
एब्सोल्युटली।
तो जब भी ज़िंदगी में परिवर्तन आता है, आप लोग के लिए भी इंपॉर्टेंट लेसन है, डिसीजन लीजिए। डिस्कशन तो बहुत होती रहती है। मैंने डिसीजन ले लिया, मेरा फोर्टियथ बर्थडे था, बहुत तेज़ मैंने काम करना शुरू किया, डाइट कंट्रोल करी। इसका एक रूल होता है, हर साढ़े सात हज़ार कैलोरी डेफिसिट पे आपका एक किलो वजन कम होता है।
जी।
आपको इंटेलिजेंटली प्लान करना है कि मैं ढाई हज़ार कैलोरी टोटल चौबीस घंटे में बर्न करूंगा, पंद्रह सौ कैलोरी रोज चौबीस घंटे के अंदर मैं कंज्यूम करूंगा।
कंज्यूम करो।
यानी कि आपने एक हज़ार कैलोरी एक्स्ट्रा बर्न किया, एक हफ्ते में सात हज़ार बर्न किया, एक हफ्ते में आपका एक किलो कम हो जाएगा। तो आपका महीने के अंदर चार किलो कम हो जाएगा। महीने में चार किलो कम करना बहुत हेल्दी है। आप छः सात महीने में अपने डिजायर्ड गोल पे पहुंच सकते हैं आसानी से। कंसिस्टेंसी चाहिए।
जी डॉक्टर बिंद्रा, एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट है कि देखिए आपने अपने आप को फिजिकली ट्रांसफॉर्म किया, नेचुरली मेंटली भी ट्रांसफॉर्म किया आपने, बट जो आपका स्केड्यूल रहता है, the way you know you keep on travelling, you keep on doing sessions and you know keep on keep on going and meeting lot of people, companies and doing sessions also, इतने बिजी शेड्यूल में लोगों की अगर हम बात करें तो पीपल यूज टू से कि हमारे पास टाइम नहीं मिल पा रहा, हम अपने शेड्यूल में बिजी हैं, उसके साथ इसको कोप अप करना, बैलेंस करना, हाउ डिड, मतलब ये कैसे कर पाए आप?
देखिए इसका बड़ा अच्छा इंपॉर्टेंट रूल है, keep the main thing the main thing, है ना। जो आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, उस पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। निर्णय ले लिया आपने, ऐसा होता है कि कभी कभी बहुत बिजी हो जाता हूँ, बहुत बिजी हो जाता हूँ, तो कभी कभी ऐसा हुआ था कि रात ग्यारह बारह एक दो बज गया काम करते करते, तो फिर मैं दो बजे अगर फ्री हूँ तो दो बजे वर्कआउट करूँगा, लेकिन वर्कआउट करके सोऊंगा। तो मैं डेढ़ घंटे का वर्कआउट रोज़ करता हूँ।
जो ये अगर आप इतना बिजी शेड्यूल रहने के बाद, एज you said कि आप दो बजे भी अगर फ्री हुए तो दो बजे आप वर्कआउट करते हो, तो आप फिजिकली इतना एग्जॉस्ट होते हैं, तो वो एनर्जी, वो अपने आप को वो वो विल पावर लाना कि नहीं मुझे अभी वर्कआउट करना है, how do you do that?
बड़ा सिंपल है, देखो पता है क्या है, वर्कआउट के दो तरीके हैं। एक तरीका आपका कार्डियो और फंक्शनल, और एक तरीका आपका वेट ट्रेनिंग, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, ठीक है। जो कार्डियो फंक्शनल है या कार्डियो है, उसके लिए आप जिम में कार्डियो मत करो, स्पोर्ट्स खेलो। तो मेरे साथ में मेरे परिवार में कुछ लोग रहते हैं, उन लोगों से हम लोग आपस में बातचीत कर लेते हैं कि आज रात को हम एक बजे मिलेंगे सारे के सारे, और पूरे परिवार के हम दस बारह लोग इकट्ठे हो जाते हैं और रात को फिर फुटबॉल खेलते हैं। आपने बोला थकान है, देखिए स्पोर्ट्स जो है ना, स्पोर्ट्स में आप में जीतने की इच्छा रहती है, आदमी थकान वकान सब भूल जाता है। बिजनेस भी करना हो ना, बिजनेस को भी ना make it a winnable game, people like to win, make it a winnable game.
Absolute,
अगर आपको बिजनेस भी करना है तो लोगों को जिताओ, टीम से काम करना है तो उनको जिताओ। और जब आप खेल रहे होते हो, स्पोर्ट्स खेल रहे होते हो, आप जीतने की इच्छा से अपनी जान लगा रहे होते हो, आपका कार्डियो अपने आप वर्कआउट हो जाता है। रूल क्या है, मेरे बॉडी स्ट्रक्चर के अंदर ये अच्छा है कि अगर मेरे को लिवर को डिटॉक्सिफाई करना है, किडनी क्लीन करनी है मेरे को, खासतौर से लिवर के लिए, तो अगर मैं 135 से 140 की हार्ट बीट मेंटेन कर सका 45 मिनट के वर्कआउट में, और 45 मिनट में लगभग लगभग मैं 10 से 12 कैलोरी पर मिनट निकाल दूंगा, तो मेरा आइडिया है कि 600 से 700 कैलोरीज उस समय मेरी निकल जाएंगी, और उस उसके दौरान मेरा अंदर हार्ट इंप्रूव करेगा, लंग्स इंप्रूव करेंगे, किडनी और लिवर, ये चारों इंप्रूव कर जाएंगे। कार्डियो में ये इंप्रूव करते हैं, और वेट ट्रेनिंग के अंदर आपको मसल इंप्रूव करते हो आप। मसल जो है ना बड़ा जरूरी है लाइफ के लिए। मसल का मतलब ये नहीं बॉडी बिल्डर बनना है, मसल का मतलब क्या है, अगर मसल ठीक रहेगा तो आपका मेटाबॉलिज्म चलता रहेगा।
metabolism perfect.
इसका रूल मैं आपको समझा देता हूँ, ये साइंस लोगों को मालूम नहीं है। लोग बेसिक चीज़ें क्या लंबी फास्टिंग करेंगे, इंटरमिटेंट फास्टिंग करेंगे, क्या क्या, कुछ जरूरत नहीं है, कुछ जरूरत नहीं है। इसका साइंस ये है, जिम का जो वर्कआउट है उसके बाद आपने क्या किया, बाइसेप किया आज, आपने खूब वेट उठाया, तो आपने ये मसल को क्या दिया, इंजरी दिया। इस मसल को जब इंजरी दिया तो बॉडी इसको रिपेयर करेगी, बॉडी इसको रिपेयर करने में और कैलोरी बर्न करेगी। तो जितनी देर आपने जिम किया उतनी देर तो आपकी कैलोरी बर्न हो रही है, पर जब आप घर जाकर के सो गए हो तो मसल को रिपेयर करने के लिए बॉडी काम करेगी। तो जिम के अंदर क्लास वर्क, घर के अंदर होमवर्क। एक घंटा वर्कआउट आपका क्लास वर्क, तेईस घंटे तक होमवर्क चलेगा। तेईस भी नहीं, कई केसेस में वो पैंतीस घंटे तक चलेगा, कई केसेस में वो सैंतालीस घंटे तक चलेगा। एक घंटा आपने वर्कआउट किया, अगले दो दिन तक मसल को रिपेयर किया जाता है और उसमें आपका मेटाबॉलिज्म हाई रहता है, कैलोरी डेफिसिट होता रहता है। तो वो हो गया आपका वर्कआउट आपने जिम में जो किया। एक कार्डियो, कार्डियो आपको इंटरनल बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उससे आपका ब्रीदिंग, लंग्स, आपका किडनी, लिवर डिटॉक्सीफाई होना शुरू होता है 25 मिनट के बाद। अगर आप 140 की हार्ट बीट मेंटेन कर रहे हो, 25 मिनट के बाद आपका लिवर साफ होना शुरू हो जाएगा, फैटी लिवर नहीं होगा। जो कुछ नहीं करना चाहता दीपक जी, उसके लिए मिनिमम वर्कआउट है 45 मिनट का ब्रिस्क वॉक, जिंदगी का सबसे हल्की क्वालिटी का वर्कआउट है। और जो वो भी नहीं कर रहा है ना, वो वीड आउट हो जाएगा, उसका बुढ़ापा ऐसा हो जाएगा कि ज़िंदगी में मोहताज हो जाएगा, पानी का ग्लास पीने के लिए बिस्तर पे पड़ा रहेगा और बच्चों को बोलेगा पानी पिलाने के लिए, वो हालत हो जाएगी उसकी। मिनिमम वर्कआउट सबसे बोल रहा हूँ, 45 मिनट का ब्रिस्क वॉक शुरू कर दीजिए। कान में ईयरफोन लगाओ, लेक्चर लगाओ, मेरा लगाओ, किसी का लगाओ, कोई इंपॉर्टेंट नॉलेज जो आप गेन करनी है लगाओ और चलो तेजी के साथ 45 मिनट, कुछ भी हो जाए, शरीर नहीं रहेगा क्या करोगे बाद में फिर।
डॉक्टर बिंद्रा, एक बड़ी सिग्निफिकेंट और बड़ा इंपॉर्टेंट कोट आपने किया, I I must appreciate that कि जो आपने बात बोली कि जैसे आप इतना बिजी रहते हैं और उसके बाद आपने you you know you shared कि आप परिवार के लोग इकट्ठे होते हैं, आप रात को एक बजे भी फुटबॉल खेलते हो, that you know that winning desire, that will power that gives you that winning desire, वो जिंदगी में भी आपको जीतने के लिए प्रेरित करती है। That is one of the finest quote I have ever heard personally doctor Bindra. I must say this is one thing which you know I would say that all my viewers and the rest of the viewers would learn this also, and they would you know they लोगों को अपनी जिंदगी में अपनाना चाहिए इस बात को। That's a very fantastic thing Bindra. Doctor Bindra, one more thing, हम फिजिकल फिटनेस के साथ साथ आपने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया पूरा, उस हिसाब में आप क्या देखते हैं कि जो हमारी मेंटल फिटनेस है उसमें ध्यान का, मेडिटेशन का कितना इंपॉर्टेंट रोल मानते हैं?
बहुत अच्छा रोल है। कई लोग कहते हैं योगा का असर पता नहीं कब आएगा भैया, अरे बहुत धीमा काम, अरे इतना सतोगुण, कुछ नहीं, प्राणायाम करो तुरंत रिजल्ट मिलता है आपको। बहुत रोल है मेडिटेशन का।
आप आपने पर्सनली क्या एग्जांपल किया जब प्राणायाम के बाद did you feel some changes in?
मैं क्या करता हूँ, मैं मैं थोड़ा सा ना टाइम को एफिशिएंटली यूज़ करता हूँ, तो मैं प्राणायाम के साथ भगवान के नाम का जप भी कर लेता हूँ। तो हरे कृष्ण महामंत्र जप किया है, जो भी महामंत्र आप जप करना चाहते हैं, जो चैंटिंग करना चाहते हैं, चैंटिंग तो आपको सभी शास्त्रों में बताया गया। आ, अगर आप बाइबल उठाते हो, thou shalt chant the holy names of the Lord, one of the ten commandments. अगर आप ग्रंथ साहिब उठाते हो, कहते हैं कि कलयुग केवल नाम आधारा सुमरी सुमरी ना उतरिया पारा। अगर आप इस्लाम प्रैक्टिस करते हो तो they are chanting 99 different names of Allah while they are offering namaz. और अगर आप सनातन धर्म उठाते हो तो कहते हैं हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलो नास्ति एव नास्ति एव नास्ति एव गतिरन्यथा। तो हरि नाम लो। तो आपने क्या किया, लंबा गहरा सांस लिया, अब छोड़ते वक्त चैंट करो हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। भगवान का नाम का जब भी हो गया, लंबा गहरा सांस, बॉडी आपकी रिलैक्स, और आप भगवान का स्मरण भी कर सके, तो अपनी आध्यात्मिक और भौतिक दोनों शरीर को अच्छा कर सके। आध्यात्मिक शरीर मतलब आत्मा, भौतिक शरीर मतलब ये। पहली दफ़ा मैंने कोई धार्मिक मंत्र की बात करी आपके चैनल में, मतलब ये मैं अवॉइड करता हूँ चीज़ें।
Ji ji doctor Bindra, I I must appreciate, क्योंकि मैं वही वही मैं सोच रहा था कि आप जिस तरह से लोगों के सामने आपकी आपकी जो इमेज है एक बिजनेस you know enter
आप पर्सनल सवाल कर रहे हो तो फिर पर्सनल जवाब दे रहा हूँ मैं।
हाँ एंटरप्रेन्योर की बात करूँ तो, और मैं मैं खुद व्यक्तिगत तौर पे बड़ा प्रभावित हो रहा हूँ कि जिस तरह से आपको श्लोक मंत्र सब कंठस्थ हैं, it is really appreciable doctor Bindra. And इसीलिए मुझे लगता है कि सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं, देश विदेश में लोग आपको फॉलो करते हैं and they want to be like doctor Vivek Bindra, because उनको लगता है कि उसको बनने के पीछे जो आपने अपने आप के अंदर अपने आप के अंदर जो क्वालिटीज इनहेरिट की हैं, डेवलप की हैं, we must take a leaf out of your book. And मुझे लगता है सभी को ये, सभी को अनुसरण करना चाहिए। That is really appreciable doctor Bindra. Doctor Bindra, एक आपका शो बहुत पॉपुलर हुआ था, हम जैसे अभी अपने अध्यात्म की बात की, गीता इन एक्शन का, आप फिटनेस के साथ उसको कैसे देखते हैं कि जो ये गीता के जो सारी बातें कही गई उसको आप कैसे मानते हैं कि वो किस तरह से फिटनेस को सार्थक करती हैं?
भगवत गीता के छठे अध्याय में भगवान ने एक श्लोक बोला है, युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुःखः। छठा अध्याय ध्यान योग पे भगवान बॉडी को कैसे ठीक रखना, माइंड को कैसे ठीक रखना, वह बात करते हैं। भगवान ने बताया युक्त आहार, युक्त विहार, युक्त चेष्टा, युक्त कर्म, युक्त स्वप्न। आहार मतलब खाना, विहार मतलब घूमना फिरना, एंटरटेनमेंट, स्वप्न मतलब सोना, कर्म मतलब काम करना। भगवान ने बोला सब रेगुलेटेड, जो चीज़ आदमी बहुत ज़्यादा करेगा वो भी पछताएगा, जो बिल्कुल नहीं करेगा वो भी पछताएगा, ज़्यादा सोएगा वो भी पछताएगा, जो बिल्कुल नहीं सोएगा वो भी पछताएगा, ज़्यादा खाएगा वो पछताएगा, जो सब हर समय व्रत पर रहेगा वो भी पछताएगा। भगवान ने बड़े अच्छे सिस्टम बताए हैं चीज़ों को कैसे लाइफ को रेगुलेटेड रखना है।
जैसे एक, एक बड़ी फेमस कहावत है डॉक्टर बिंद्रा कि जब आप अपनी फाइनली अल्टीमेट डेस्टिनेशन के लिए जाएं तो आप रास्ते के सफ़र के हर सभी पड़ावों को एंजॉय करिए। उस ज़िंदगी के अंदर ना जाने आपको कितने तजुर्बे, कितने एक्सपीरियंसेस और life you know life changing journeys, examples आपके साथ जुड़ते चले जाते हैं। डॉक्टर बिंद्रा, फिजिकल एक्टिविटीज़ की बात हुई, हमने बात की कि किस तरह से आप फिटनेस के लिए अपना टाइम निकालते हैं, सब कुछ करते हैं। डाइट का कितना इंपॉर्टेंट रोल है आजकल? अगर लोग देखें तो लोगों को डाइट में किस तरह से, हम बात करें कीटो की, इंटरमिटेंट की या वेगन डाइट्स की, उसको किस तरह से आप बैलेंस लेके चलते हैं?
देखिए, डाइट का भी हंड्रेड परसेंट रोल है और वर्कआउट का भी हंड्रेड परसेंट रोल है। फिर भी कई लोग पूछते हैं ज़्यादा किसका है, ज़्यादा किसका ज़्यादा, तो फिर डाइट का ज़्यादा है, डाइट का रोल थोड़ा सा ज़्यादा है, पर एक्चुअली आपको फोकस दोनों पे ही करना पड़ेगा। पर एक बात है, आज थोड़ा गुस्से में एक बात कह देता हूँ, कोई अगर कीटो का कोच मिल जाए तो कहते हैं कि अगर सांप मिले या कीटो का कोच मिले तो पहले कीटो के कोच को मार दो, सांप को छोड़ दो। कीटो वाले आपको ना बहुत गलत एडवाइस देते हैं, वो वो सस्टेनेबल नहीं है मॉडल, गलत मॉडल है कि फैट लेते जाओ, फैट लेते जाओ, फैट लेते जाओ, फैट लेते जाओ, कार्ब मत लो, कार्ब मत लो, कार्ब नहीं लोगे दिमाग काम नहीं करेगा, चिड़चिड़ा हो जाएगा इंसान।
ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात डॉक्टर बिंद्रा आपने की, क्योंकि जो लोग कीटो डाइट्स को फॉलो करते हैं, आई थिंक वो वो बड़ा ब्लाइंडली इस चीज़ को फॉलो करते हैं, and that is a very significant point which you have made कि
कीटो से लोग कहते हैं कि थोड़े दिनों में डायबिटीज़ ठीक हो जाएगी। कीटो में क्या होगा, आपने कार्ब कम किया, आपने लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स, कीटो में कई चीज़ें बहुत अच्छी हैं, कुछ चीज़ें अच्छी हैं और कुछ चीज़ें बहुत ही गड़बड़ है, वो सस्टेनेबल नहीं है लॉन्ग लाइफ में। आप कीटो, जो आदमी दो साल तीन साल कीटो कर ले, आप मिल लेना उससे, आपको साइकाइट्रिक पेशेंट लगेगा वो।
नंबर टू, उसको परमानेंट डायबिटीज इरिवर्सिबल हो जाएगी इतना फैट कंज्यूम कर लेने के कारण। तो कीटो जो है सस्टेनेबल इसलिए नहीं है। पहली चीज़, कीटो में वो आपको बताएगा ड्रैगन फ्रूट खाओ, वो आपको बताएगा एवोकाडो खाओ। दो सौ रुपये का एवोकाडो आप इंपोर्ट करा के मंगाओगे, एक पीस खाओगे, चार पीस दिन में खाओगे, आपका आठ सौ रुपये का एवोकाडो गरीब आदमी खा पाएगा? खाना वो चाहिए जो हर ठेले पे खाना मिल रहा हो, जो हर ठेले पे मिल रहा हो, यानी कि सीजन का है, यानी कि लोकल उगा हुआ है, यानी कि पास में उगा हुआ है, वो खाओ। पर खाना कितना है वो इंपॉर्टेंट है, छोटी क्वांटिटी, छोटा पोर्शन साइज में खाना है। बॉडी का रूल है, बॉडी को एनर्जी चाहिए हर काम के लिए, सोचने के लिए भी चाहिए, बोलने के लिए भी चाहिए, कंप्यूटर पे काम करने के लिए भी चाहिए, चलने के लिए भी चाहिए, सोने के लिए भी एनर्जी चाहिए।
जी।
हर समय बॉडी एनर्जी कंज्यूम करती रहती है। आप थोड़ा खाओ, प्लेटें हटा दो, कटोरी में खाओ, अगर फैट लॉस करना है तो बता रहा हूँ, कटोरी में खाओ, जैसे ही खाया तो वो जितना बॉडी को चाहिए फक से उसको एकदम खा जाएगा, खत्म कर देगा बॉडी को। फैट में कन्वर्ट होने लायक कुछ बचेगा ही नहीं।
जी।
तो आयुर्वेद नहीं समझते लोग, ये नहीं समझते कि विरुद्ध आहार कौन सा है। है जी, स्मूदी के चक्कर में वो सिट्रिक फ्रूट और साथ में जो है मिल्क और कर्ड मिला करके स्मूदी बना के पीते हैं। थोड़े दिन के अंदर उसको इसमें एक बीमारी होती है, उसको बोलते हैं आईबीएस, इरिटेटेड बाउल सिंड्रोम। पेट एकदम परमानेंटली खराब हो जाएगा, अभी नहीं, धीरे धीरे, वो पॉइजन है, स्लो पॉइजन है। और तीन चार साल के बाद फिर उसके बाद एलोपैथी में घूमते रहना, कोई ठीक करके दिखा दे तो मान जाऊंगा, नहीं कर सकता है। जानकारी की कमी है, थोड़ा ज्ञान ठीक होना चाहिए, नॉलेज ठीक हो। मैं बॉडी बिल्डर नहीं हूँ, लेकिन आज मेरे से आधी उम्र के लड़के मेरे ऑफिस में काम करते हैं, ना मेरे बराबर, ना मेरी बराबर समय तक, ना मेरी बराबर स्पीड से भाग सकते हैं वो। नहीं, खत्म हो गया। मैगी का शरीर है उनका, मैगी खाते हैं आजकल। तो एक फिटनेस कोच भी घोर अज्ञानता के लक्षण प्रकट कर रहा था कि मैगी खा के बॉडी बना।
हाँ, वो मैंने, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा शो के ऊपर। I have also seen that video also. मैं डॉक्टर बिंद्रा, आपने दो बातें अभी इसी सवाल के अंदर आपने दो बातें और बोली कि जो सीजनल फ्रूट है या जो सीजनल चीज़ें जो ठेले पे मिलती है वो लोगों को खानी चाहिए, सीजनल फ्रूट है जो मिलता है। और दूसरा आपने बताया कि जो फैट प्रोपोर्शन है, अगर बॉडी को जितनी ज़रूरत है, मान लीजिए आपने आधा परोठा खाया तो बॉडी जितना कंज्यूम करना चाहती है वो इमीडिएटली उसको कंज्यूम कर लेगी बॉडी को, उसके बाद you keep it a gap. तो आपने दूसरी बात की कि जैसे अभी हमारे एक सोशल मीडिया के ऊपर जिनका मैगी खाते हुए वीडियो भी वायरल हुआ था, तो खुद का आपका कभी डॉक्टर बिंद्रा का कभी फास्ट फूड खाने का मन नहीं करता?
नहीं करता है, नहीं, नहीं बिल्कुल करता, और मैं करता भी हूँ चीट, लेकिन मेरे पास चीट करने के पीछे साइंस है, एक बहुत बढ़िया साइंस है, और ऐसी साइंस है कि आप उसको फेल नहीं कर सकते।
कभी मन नहीं करता कि चीट करूं यार आज? जी।
जो, जो चीट मील है, जो मैगी है, चाउमीन है, वो मालगाड़ी है, सैलेड है, वो शताब्दी है। अब आप क्या करो उसको, वो उसको दिक्कत ना आए, मालगाड़ी की स्पीड बढ़ानी हो तो इंजन शताब्दी का लगा दो। तो क्या करो आप, चाउमीन खानी है, मैं खाता हूँ चाउमीन, सिस्टम चेंज कर दिया उसका, एक बोल खाऊंगा लेकिन उसमें क्या करूँगा, दस परसेंट पंद्रह परसेंट नूडल डालूंगा, पचासी परसेंट सैलेड डाल दूंगा, और क्योंकि सॉसेज वही होंगी तो स्वाद सैलेड में भी नूडल का आ जाता है, सैलेड में भी नूडल का स्वाद आना शुरू हो जाता है।
क्या बात है,
पर क्या है, अब जो है माल गाड़ी को लग गया शताब्दी का इंजन, तो उसके बाद कहीं रुकेगा नहीं पेट में वो।
शताब्दी का इंजन।
आपको ये साइंस समझ में आनी चाहिए खाना कैसे है। एक बेवकूफ़ आता था कि मैगी खा के बॉडी बना लो, फ्राइड फिश खा लो, ये खा लो, वो खा, कुछ नहीं, गलत है, वो गड़बड़ है, नहीं करना वो सब कभी भी। हमेशा याद रखिए, जिस खाने के अंदर, ध्यान दीजिएगा बहुत, फाइबर ऑयल हो या फाइबर वाटर हो, वो खाना अच्छा है। फाइबर ऑयल किस में होगा? ड्राई फ्रूट्स में, नट्स में। फाइबर वाटर किस में होगा? सैलेड्स में, फ्रूट्स में, है ना। जिसमें ना फाइबर है, ना ऑयल है, ना वाटर है, वो मैदा है, ठीक है। वो है हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स, आपका ग्लूकोज एकदम बढ़ेगा, बार बार जंप मारेगा। वो कॉम्प्लेक्स कार्ब नहीं है, वो सिंपल कार्ब है। वो इंसुलिन को spike down, spike down, spike down, spike down, body insulin produce करना भूल जाएगी, खत्म, परमानेंट डायबिटीज, गेम ओवर। और वर्कआउट आप करते नहीं, तो भाई साहब खाना कौन सा खाओ? Low glycemic index which is complex carbohydrate. Complex carbohydrate कौन सा? जिसमें मैदा नहीं, जिसमें फाइबर हो, जिसके अंदर फाइबर हो, वो इंसुलिन को स्पाइक नहीं रखेगा, वो मेंटेन रखेगा। जिसमें ऑयल हो वो मेंटेन रखेगा, वो संभालेगा, लंबे समय तक चलेगा, वो आराम से चलेगा, स्पाइक नहीं जाएगा। स्लो रिलीज बोलते हैं उसको। ड्राई फ्रूट है, स्लो रिलीज है, आराम से बॉडी में रहेगा, आपको भूख भी नहीं लगेगी दोबारा। और अगर आपको कैलोरी लेनी है तो हेल्दी वाली कैलोरी लो ना। हाँ, अब लफड़ा ये है कि तीन समोसे और दो ग्लास कोल्ड ड्रिंक पी लिया तो पंद्रह सौ कैलोरी हो गया। पंद्रह सौ कैलोरी पूरे दिन में खाना था, अपन क्या नाश्ते में वैसे लपेट लिया, गेम ओवर आपका जल्दी। अब क्या पता आपका जिंदगी बुढ़ापा बर्बाद है, खत्म है भाई, एकदम खत्म है। जिंदगी में दिमाग भी काम नहीं करेगा, दिमाग काम करना बंद कर देगा, शरीर काम करना बंद कर देगा, लेजीनेस आ जाएगा, जल्दी दर्द बैठ जाएंगे बॉडी के अंदर, और उसके बाद ब्लड टेस्ट कराना, आधे ब्लड टेस्ट आपके खराब निकलेंगे।
डॉक्टर बिंद्रा, मुझे लगता है कि आज के इस इंटरव्यू में इतनी नॉलेजेबल और इतनी इन डेप्थ हेल्थ से रिलेटेड जानकारी तो मुझे लगता है शायद किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी उपलब्ध नहीं है। अगर हो गई तो शायद मेरी जानकारी भी नहीं है। I must say that you know I have learn so many things while you know talking to and conversing with you. I have learn so many thing और मुझे लगता है निश्चित तौर पे हमारे जो व्यूअर्स हैं, you know the viewers will be benefit out of it कि उनको आज एक्चुअल में एक वर्थ नॉलेज हेल्थ रिलेटेड जानने को मिलेगा। I I must appreciate for all the knowledge which is sharing. Hindustan के अंदर एक और बड़ा फूड है जो जो आपने पिछले सवाल में भी बात किया था, ठेलों पर मिलता है और उसको लगता है मुझे, चाहे वो बच्चे हों, बड़े हों, लेडीज हों, सबको लेकर बहुत क्रेविंग होती है, वो है गोलगप्पा, जिसको आप ये कह सकते हो कि हमारा <laughs> हमारा एक ऐसा ऐसा फास्ट फूड है जो हर गली नुक्कड़ पे आपको मिल जाएगा।
हम्म हम्म।
गोलगप्पे खाने को लेकर लोगों में बहुत क्रेविंग्स होती है। आपको क्या लगता है कि इसको क्या मानते हैं और कितना एक बार में इंटेक गोलगप्पों का रहना चाहिए?
देखो, सूजी के आटे के गोलगप्पे खाए जा सकते हैं, गोलगप्पे से तकलीफ नहीं है। अगर आपको ये समझ में आ जाए कि वो गोलगप्पा शरीर में जाते ही गायब करना है तो दो पीस खा लो, फिर मन कर जाएगा, बहुत मन कर जाएगा, तो दो तीन घंटे बाद फिर दो पीस खा लो। बिल्कुल कंट्रोल नहीं हो रहा, शाम को फिर दो पीस खा लो, छोटे से दो पीस गोलगप्पे खा लो, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, बच जाओ। धीरे धीरे आप खुद ही परेशान हो जाओगे, यार दो दो के चक्कर में कितनी बार बाजार जाऊँ, कितनी बार मंगाऊँ, नहीं तो सुबह के रात को खाऊं, तो आप अपने आप ठीक हो जाओगे। भाई साहब एक बात बता दूं आपको मैं, जो स्वाद होता है ना वो नॉनवेज में नहीं होता, वो हर्ब्स में होता है। स्वाद, स्वाद ना मसालों में होता है, है ना। आप, आपको एक बात बताऊँ, किसी भी नॉन वेजिटेरियन को बुला लो, उसमें से तेल मसाले हटा लो, उसको बोलो आप खा ले, खा के दिखा दे। कोई दुनिया में अगर इतना टेस्टी होता नॉनवेज तो खा के दिखा दे, नहीं खा पाएगा वो। कृष्ण ने बोला नौवें अध्याय में, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति। क्या कह रहे हैं? पत्र, पुष्प, फल और जल। पत्रम पुष्पम फलम तोयम, ये चार चीजें खाने की हैं। नहीं तो भगवान भी कहते रहे अंडनम चिकनम फिशम मीटम, नहीं बोला भगवान ने ऐसा। हाँ, तो खाने की जो चीज़ है भगवान ने क्लैरिफाई करके बताई है आपको, वो खाइए, आपको तकलीफ नहीं आएगा।
बिंद्रा, जब वेट लॉस की बात करते हैं तो वेट लॉस में लोगों को देखा गया है जो कोचेज भी गाइड करते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहता है। आपके हिसाब से आज जानना चाहेंगे कि आप हमारे व्यूअर्स के साथ भी शेयर करिए, इसमें बेसिक डिफरेंस क्या है और इनकी जो किस क्वांटिटी के अंदर इसकी कंजम्पशन करनी चाहिए।
ऐसा है देखिए, आपको सब चीज़ें लेनी चाहिए, पर ये पता होना चाहिए कितनी लेनी है। प्रोटीन का रूल बड़ा सिंपल है कि जितना आपका वजन है, समझो आपका, आपका वजन कितना है दीपक जी, अगर आप बताना चाहो एक नंबर दीजिए, 78, तो आपको लगभग 78 ग्राम, 70 ग्राम प्रोटीन, 70 से 80 ग्राम प्रोटीन आपको रोज चाहिए।
78 के जी।
अब अगर आप वेजिटेरियन है, 70 से 80 ग्राम प्रोटीन नहीं मिलता आपको, तो अपनी डाइट को प्लान करिए, है ना। आप जिंदा आइटम जो होती है ना, जो एक्चुअली जिसमें लाइफ होती है, वो होता है स्प्राउट्स। स्प्राउट्स में हाईएस्ट क्वालिटी का प्रोटीन और फाइबर है। ओए होए होए, क्या बढ़िया खाना है वो। स्प्राउट क्या, उसमें से पूंछ निकली हुई है, पूंछ निकली हुई है, है कि नहीं है? यानी कि उसके अंदर लाइफ है, वो डेड फूड नहीं है। मैगी क्या डेड फूड है? मैगी किसने बनाया? भगवान ने बनाया, इंसान ने बनाया। जो चीज़ इंसान बना रहा है उसमें गड़बड़ है, जो प्रकृति ने दी है वो ठीक है। तो जैसे ही जो प्रकृति से आई है चीज, जो मदर नेचर ने दी है, जिसमें ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं, वो खाओ। अब आपने पूछा प्रोटीन का, प्रोटीन आपको मसल की रिकवरी में मदद करता है, हम्म? कार्बोहाइड्रेट और फैट बॉडी गेन करने में मदद करता है। अगर आपको बॉडी का साइज गेन करना है, अगर आपको साइज नहीं गेन करना है और आप वर्कआउट कर रहे हो, तो प्रोटीन पूरी मात्रा में लीजिए, कार्ब और फैट को थोड़ा रेगुलेट करके चलिए। कार्ब और फैट को तब बढ़ाया जाता है जब आपको बॉडी का साइज बढ़ाना हो, है ना। तो फिर भी चाहिए आपको तीनों। कई लोग अज्ञानतावश क्या करते हैं, क्रैश डाइटिंग में चले जाते हैं, बिल्कुल नहीं, उनकी बॉडी का फैट नहीं मसल भी खत्म हो जाता है। मसल खत्म हो गया यानी कि उसके शरीर की जो, जो चीज़ शरीर को जिंदा रखती थी वो खा गया वो।
फीमेल्स भी आज की डेट में पूछती हैं कि हमको जिम जाना चाहिए, बिल्कुल जाना चाहिए, महिलाओं को भी जाना चाहिए, करना चाहिए, क्योंकि उससे उनका भी मसल बिल्ड होगा। मसल का मतलब ये नहीं बॉडी बिल्डर, मसल इंपॉर्टेंट है, वो आपको आगे बढ़ाएगा, ज़िंदगी में लंबे समय तक रहेगा। मसल की कोई एज नहीं होती है, स्किन की एज हो सकती है, मसल की कोई एज नहीं है। इसलिए आपने कभी देखा होगा सत्तर साल के बॉडी बिल्डर भी होते हैं, अस्सी साल के बॉडी बिल्डर भी होते हैं,
Keep on keep on watching such videos on social media also.
वो ठीक है। मसल की एज नहीं है सर कोई। मसल तो आप सत्तर साल की उम्र में भी बना के चला सकते हो। स्किन आपकी खराब होने लग जाएगी, बाकी बॉडी की बोन्स की भी एक एज होगी, लेकिन मसल की एज नहीं होती। मसल जिंदा चीज़ है, उसको आप बिल्ड कर सकते हो वापस।
Doctor Bindra, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मतलब अगर आप कहीं पर भी फिटनेस ट्रेनर्स को देखें या जो लोग जिम में वर्कआउट करते हैं, सप्लीमेंट्स को लेकर बहुत ही बहुत ही चर्चा हमेशा बनी रहती है। जो अपना वेट लॉस कर रहे हैं या अपनी बॉडी का मसल गेनिंग की बात कर रहे हैं, how do you personally feel कि जो सप्लीमेंट्स हैं वो मतलब सप्लीमेंट्स को लेकर क्या बॉडी की वाकई ही नेसेसिटी है या इसको लेकर कुछ ज़्यादा हाइप है?
नहीं, मैं समझा देता हूँ। सप्लीमेंट में ना आप अपनी बॉडी को किसी एक इंटेलिजेंट कोच से मिलिए, है ना। मेरे भी गुरुजी आज हैं यहाँ पे हमारे साथ में, हमारे कोच हैं अजय सर। आप किसी एक इंटेलिजेंट ऐसे आदमी से मिलिए जिसके जो सर्टिफाइड हो, जिसके पास एक्सपीरियंस हो, वो आपको बता देगा कि सप्लीमेंट चाहिए कि नहीं चाहिए। रूल ये है, पहली चीज़ याद रख लीजिए, कोई भी बैंड सब्सटेंस मत लीजिए। बॉडी के अंदर कोई बैंड सब्सटेंस मत डालिए जिसको वह बैन लगा हुआ है, जिसको अंडरग्राउंड बेचा जा रहा है, जो गलत तरीके से बेचा जा रहा है। सप्लीमेंट जैसे प्रोटीन है, अगर आप वेजिटेरियन हो, आपको पूरा प्रोटीन नहीं मिल रहा है, आप अंडे नहीं खाते हो, तो दूध से बना हुआ सप्लीमेंट है वो, तो वो लेना गलत नहीं। कई लोग कहते हैं मूर्खता, डब्बे की बॉडी, डब्बे की बॉडी, उसको पता नहीं, बेचारे को जानकारी नहीं है। डब्बे की बॉडी नहीं है भाई, वो एक सपोर्ट दे रहा है शरीर को, उतना प्रोटीन दे रहा है जो मसल रिकवरी के लिए काम आएगा। किससे बनता है वो? वो दूध के एक हिस्से से बन के आता है, वे प्रोटीन उसको बोलते हैं, लिया जा सकता है। अगर आप डाइटिंग कर रहे हो, मल्टीविटामिन ले लो। मल्टीविटामिन लोगे तो एसेंशियल न्यूट्रिएंट आप डाइट पे हो, मिस हो जाते हैं, वो पूरे रहेंगे, मेंटेन रहेंगे।
वो एटलीस्ट बॉडी के अंदर आपके पूरे रहेंगे।
तो मल्टीविटामिन लीजिए, अपनी बॉडी का टेस्ट कराइए, अगर विटामिन डी कम है तो उसका सप्लीमेंट लीजिए, अगर बी ट्वेल्व बी सिक्स कम है उसका सप्लीमेंट ले लीजिए, और अपनी डाइट में उसको रिक्वायर्ड तरीके से पूरा करिए।
जी जी। जो कोचेज हैं या या जो फिटनेस
मैं आपको ऐसे कमाल का आइडिया से समझाता हूँ, बिल्कुल ईजी कर देता हूँ। आज मेरे को मतलब ये मेरा पहला हेल्थ के ऊपर मैंने इंटरव्यू दिया है, तो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे भी इसको शेयर करके लोगों को बताना चाहूँगा कि क्या ध्यान देना है। लोग आजकल जिम में जाओगे ना, पैकेज मिलता है। क्या मिलता है?
पैकेज
पैकेज मिलता है। बॉडी बनानी बनानी है, ये तेरा पैकेज है, टोटल तुझसे हम लेंगे चालीस हज़ार रुपये छः महीने के लिए, पचास हज़ार रुपये।
या
तेरे ये छः इंजेक्शन बनते हैं, ये तेरे डब्बे बनते हैं, ये तेरी जिम की फीस है, तेरी कोचिंग की फीस है। वो इंजेक्शन देगा उसको, वो क्या दे रहा है उसको? उसको डेका दे रहा है, टेस्टोस्टेरोन का एक्सटर्नल शॉट दे रहा है। अब क्या होगा, बॉडी अपने आप टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस कर रही है। मान लीजिए बॉडी ने समझो सौ ग्राम प्रोड्यूस करना था, उदाहरण के लिए साधारण भाषा में बता रहा हूँ, हाँ मैं यूनिट मेजर सौ ग्राम बोल रहा हूँ, आपने उसको दे दिया हजार ग्राम, ठीक है।
जी जी।
अब क्या होगा, ध्यान देना कि बॉडी में जब आपने एक्सटर्नल, बॉडी अपने आप टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस करती है, आपने उसको एक्सटर्नल दे दिया, प्रोड्यूस करी थी 100 ग्राम, आपने दे दिया 1000 ग्राम को, जल्दी बॉडी बनाऊंगा। अब बॉडी टेस्टोस्टेरोन बनाना भूल जाती है, वो भूल जाती है। अब जैसे ही वो साइकिल से हटाओगे, उसको ऑफ साइकिल करोगे, बॉडी टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस नहीं करेगी, उसकी बॉडी का रिप्रोडक्शन सिस्टम ओवर, वो जिंदगी में उसका वैवाहिक जीवन ओवर, बाल उसके जाएंगे उड़, हो जाएगा गंजा और स्किन उसकी जाएगी बदल। यहाँ पे आपको अलग अलग प्रकार के धब्बे दिखने शुरू हो जाएंगे, ये साइन दिखते हैं आपको। इसलिए बॉडी बिल्डिंग नहीं, बॉडी की फिटनेस जरूरी है आपको। मैंने क्या बोला आपको, पहला रूल क्या, बैंड सब्सटेंस मत लो, क्योंकि किसी चीज़ जो बॉडी प्रोड्यूस कर रही थी आपने उसको एक्सटर्नली प्रोड्यूस करा तो बॉडी प्रोड्यूस करना भूल जाएगी, बंद कर देगी। जब बंद कर देगी, जैसे ही आप ऑफ साइकिल जाओगे बर्बाद हो जाएगा शरीर। इसीलिए वो जो मैगी वाला है भाई, अभी देखना क्या हो रहा है उसके साथ में आज, अब उसने जैसी साइकिल से ऑफ हुआ उसकी बॉडी एकदम खत्म हो गई,
बिल्कुल स्क्वीज हो गई, बिल्कुल स्क्वीज हो गई। And everybody everybody has seen that also, everybody has seen the bad effects also. Doctor Bindra, इसके साथ एक और चीज़ है कि जो बॉडी हमने कंपोनेंट्स की बात की, लोगों में या फैट बढ़ने के बेसिकली क्या रीजंस रहते हैं? What do you, what do you feel कि फैट बढ़ने का रीजन क्या रहता
फैट बढ़ने के रीजन दो होते हैं, एक क्वांटिटी, एक क्वालिटी। क्वालिटी, आप गलत खाना खाओगे फैट बढ़ेगा आपका, है ना। देखो क्या है आपका जो है लिवर, उसको लिवर के जो काम है ना वो कंप्लीट हो ही नहीं पाएंगे जब आप उसको एक्सेस।
है? एज यू सेड अर्लियर कि उसको डिटॉक्स करने में 25 मिनट के बाद लिवर डिटॉक्स करना शुरू करता है।
पच्चीस मिनट के बाद लिवर का फैट खत्म होना शुरू होता है, शुरुआत होती है। इसलिए मैं बोला कि अच्छी चीज़ क्या है, अब अगर फैट कम करना है आपको, क्या कम करना है, फैट कम करना है, तो 45 मिनट का वर्कआउट 142 की हार्ट बीट पे एक एवरेज एज के आदमी को, 30 35 40 साल के आदमी को कर लेना चाहिए, 25 30 40 साल तक के आदमी को कर लेना चाहिए। उसकी उम्र 40 से ज़्यादा हो गई है तो 132 से 135 की हार्ट बीट मेंटेन कर ले, ठीक है, और उसके साथ में वो 45 मिनट का वर्कआउट कर ले, उसका फैट बर्न होना शुरू हो जाएगा। हुँ? लेकिन यहाँ ध्यान देना, उसके लिए फैट बर्न करना इंपॉर्टेंट है, पर अगर वो जिम भी जा रहा है और उसको 45 मिनट की जगह डेढ़ घंटा कर दे तो उसका मसल भी खाना शुरू हो जाएगा। तो इसीलिए उसको मसल भी बिल्ड करना जरूरी है। मैंने इसलिए रूल बनाया अपने दीपक जी, मैं 45 मिनट जिम, 45 मिनट फुटबॉल, 45 मिनट जिम, अगले दिन 45 मिनट बैडमिंटन, 45 मिनट जिम, 45 मिनट की रनिंग या साइकिलिंग, 45 मिनट जिम, 45 मिनट की स्विमिंग। तो कार्डियो की चीज़ मैं चेंज करता रहता हूँ और मसल मेंटेन करने के लिए बार बार फिर से बता रहा हूँ, मसल दिखाने वाला मसल नहीं, शरीर में मसल का एक परसेंटेज होता है। मैं सिंपल मसल का परसेंटेज रख, बॉडी बनाने की बात नहीं कर रहा हूँ, मसल जो शरीर को चलाएगा, जो आपको जिंदा रखेगा, जो आपको ताकत देगा, वो आपका 35, 36, 37, 38, 39, 40% तक रहे, बहुत अच्छा है। लेकिन अब महिलाओं में फैट परसेंटेज ज़्यादा होता है। फैट लड़कों का आइडियल फैट परसेंटेज होना चाहिए 18 से 20, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, बीस, लड़कियों का पच्चीस के नीचे होना चाहिए। वो मेंटेन करना है आपको। तो मैंने बताया क्वांटिटी और क्वालिटी ऑफ फूड से होगा ये।
डॉक्टर बिंद्रा, एक चीज़ अभी अगर हम हाल फिलहाल में देखें and you know if you observe कि ऑफ लेट कुछ इंसिडेंट ऐसे सामने आए कि बहुत से कुछ लोग ऐसे थे जो बड़े फिटनेस फ्रीक्स भी रहे। इवन सेलिब्रिटीज़ की मैं बात करूं, अगर हम राजू श्रीवास्तव जी की बात करें, उनका जिम में वर्कआउट करते हुए उनके साथ हुआ। सौरव गांगुली की अगर हम बात करें तो वो जिम में ही वर्कआउट कर रहे थे जब उनको हार्ट अटैक हुआ, कैलकाटा के अंदर हार्ट अटैक हुआ उनको। इसके पीछे क्या रीज़न है? क्या ओवर वर्कआउट है या जिस प्रोपोर्शन में एक्सरसाइज होनी, जैसे एज you rightly mention कि अगर आप वर्कआउट करते हैं तो कार्डियो की जो आपकी एक्सरसाइज है वो every day you 45 minutes you keep on shifting and keep on rotating, और जो मसल का है that is that you keep on maintaining. तो इसको आप कैसे देखते हैं और क्या रीज़न मानते हैं कि इस तरह से जो फिटनेस फ्रीक्स लोग भी हैं, सेलिब्रिटीज़ भी हैं और वो इतने कॉन्शियस रहते हैं, still they are having heart problems and heart effects, what what is the basic reason behind that?
दो मोटे मोटे कारण समझ लीजिए। जिम जाने से आपको हार्ट अटैक नहीं आता, जिम जाने से आप हार्ट अटैक से बचते हो, पहले तो समझ लो।
Yeah.
जिम जाओगे तो हार्ट अटैक से बचोगे, बढ़ेगा नहीं। उसके कारण दो अलग हैं। पहला कारण हो सकता है, सबसे नंबर वन कारण है वो है जेनेटिक्स। अगर आपके फादर को या मदर को किसी में से एक को भी डायबिटीज, ब्लड प्रेशर और हार्ट की समस्या थी तो दो गुना चांस आपके बढ़ जाएंगे। और अगर मदर और फादर दोनों को थे तो चार गुना चांस आपके बढ़ जाएंगे। तो पहली चीज़ जेनेटिक्स चेक करो। दूसरी चीज़ है लाइफस्टाइल। बॉलीवुड के लोगों को पता नहीं आपको क्या क्या ले रहे हैं। तीसरी चीज़, अगर जिम करते वक्त ब्रेथलेसनेस हो रही है आपको, बार बार ब्रेथलेसनेस हो रही है, तो वो एक इंडिकेशन है, वो इंडिकेशन आप चेक कर लो आप। इसलिए मैं बोलूँगा आप करेक्टिव हेल्थ चेकअप मत करो, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप करो। मैं प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप करते रहा अपना, हर दो तीन महीने में फुल बॉडी टेस्ट करते रहा, देखता रहा कि कोई चीज़ गड़बड़ तो नहीं हो रही है, ठीक रही है। मैं <coughs> फाइनेंशियली केपेबल हूँ तो मैं ये कर पा रहा था। अगर आप फाइनेंशियली केपेबल नहीं है तो इन सिम्टम्स का ध्यान रखो। भागते हुए चलते हुए थोड़ा सा भी अगर आपको बार बार ब्रेथलेसनेस हो रहा है और रुकने पे ठीक हो जाता है तो ये सिम्टम है।
डॉक्टर बिंद्रा, अभी आप जैसे खुद भी रेगुलर वर्कआउट करते हैं और जो और भी लोग वर्कआउट करते हैं, आप क्या एडवाइस करेंगे? व्हाट do you feel कि उनमें उनको जो वर्कआउट से पहले कुछ लोग होते हैं कि जिनको होता है कि कैफीन पीने की हैबिट होती है कि वर्कआउट से पहले just to increase the metabolism rate in the body, तो आप क्या मानते हैं कि जो वर्कआउट से पहले या बाद में खाने का और उसका इंटेक क्या रहना चाहिए?
आईबीएस की प्रॉब्लम हो जाएगी, लंबे समय तक आप कैफीन लेते रहोगे, एसिड्स प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएंगे पेट के अंदर, ज़्यादा कैफीन लेना खतरनाक है। अच्छा, कैफीन में पैंतीस चालीस ग्राम अगर आपने किसी को कैफीन दे दिया पक्का मर जाएगा वो, उसके बचने के चांसेस बहुत कम है। तो चालीस ग्राम से ऊपर चला गया कैफीन उसका इंटेक, और लोग बिना सोचे समझे कॉफ़ी पे कॉफ़ी, कॉफ़ी पे कॉफ़ी पिए जा रहे हैं, वो बहुत गड़बड़ है। इसकी जगह अदरक के अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड होता है, उसको अगर गर्म करके उबाल करके आप पी सकते हो मॉर्निंग में, ग्रीन टी के साथ ले लो आप, सुबह ले लो और वर्कआउट से पहले ले लो, वो तो ठीक है, वो आपको मदद कर देगा।
जी।
डॉक्टर बिंद्रा, जिम्स के अंदर हमने खास तौर पे देखा जो जो वर्कआउट्स करते हैं लोग, तो उसके बाद लोगों में अलग अलग तरह का ये रहता है कि कुछ लोग प्रेफर करते हैं कि that we want to have a hot shower, और कुछ लोग कहते हैं कि we would prefer cold shower. आप क्या मानते हैं कि वर्कआउट के बाद what is you know beneficial for the body?
अगर आप स्टीम ले रहे हो तो उसके बाद कोल्ड शावर लेना।
जी।
स्टीम लोगे और अगर आपके पोर्स खुल जाते हैं उससे बहुत जल्दी बुढ़े हो जाओगे अगर उसको बंद नहीं किया कोल्ड शावर लेके, है ना। और बहुत अच्छा है कि आप जिस समय जो सीज़न चल रहा है उस नेचुरल पानी से नहाइए। हाँ, अगर जिम के इमीडिएटली बाद अगर आप जा रहे हो, हाँ, तो बॉडी गर्म है, बॉडी गर्म है तो उस समय ठंडे से नहीं, उस समय आप गुनगुने पानी के साथ में स्नान कर लीजिए। वैसे कर रहे हैं किसी समय तो फिर नॉर्मल टेम्परेचर चल जाएगा आपका।
एक और बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि फैट लॉस के लिए आप क्या मानते हैं कि weight training is important और नॉट, फैट फैट लॉस के लिए अगर हम बात करें तो?
बहुत बढ़िया सवाल है आपका। फैट लॉस करना हो तो भी जिम में जा सकते हैं, और बॉडी को अगर गेन करना हो तो भी वेट ट्रेनिंग काम आती है, पर दोनों का तरीका अलग है। अगर आपको बॉडी को गेन करना है, साइज बढ़ाना है, तो आपको ध्यान रखना है कि आपका पल्स रेट 80, 85, 90 से ऊपर ना जाए। वेट उठाओ हैवी, हल्का सा 30 सेकंड 45 सेकंड का रेस्ट लो, एक मिनट का, फिर वेट उठाओ हैवी, फिर रेस्ट लो, पल्स रेट बढ़नी नहीं चाहिए। वही उल्टा है, अगर आपको फैट लॉस करना है तो वेट वेट ट्रेनिंग काम आता है। उसका रूल क्या है, आप उसको बहुत तेज करो, स्पीड से जाओ, ना मतलब पोस्चर गलत नहीं करना है, लेकिन रेस्ट नहीं लेना है, और बीच में फंक्शनल ट्रेनिंग ऐड कर दो, तो ऑक्सीडाइजेशन ऑफ फैट शुरू हो जाएगा, राइट। और उससे क्या होगा, आपका फैट फटाफट ऑक्सीडाइज होगा, जल्दी जल्दी, जितना पल्स रेट बढ़ेगा। तो उस समय 135, 140, 145 की पल्स रेट मेंटेन करिए, जो कि कार्डियो में होती है। कार्डियो में फैट लॉस होता है, तो फैट लॉस और मसल बिल्डिंग ये दोनों साथ साथ शुरू हो जाएगा उस केस के अंदर। तो जिम की जो ट्रेनिंग है, वेट ट्रेनिंग है, वो दोनों में काम आती है, फैट लॉस में भी और बॉडी को अगर गेन देना हो तो भी। तो फ़र्क इतना है कि अगर गेन लेना हो तो पल्स रेट आपकी 90 के नीचे रहनी चाहिए, और फैट लॉस करना हो तो पल्स रेट आपकी 135 के ऊपर चली जाए।
डॉक्टर बिंद्रा, अगर हम हिंदुस्तान में बात करें या देश विदेश में बात करें, बहुत से लोग ऐसे हैं जो ज़िंदगी में बहुत कामयाब हैं, बिजनेस लीडर्स हैं, कंपनीज के एमडीज हैं, सीईओ हैं, दे कीप ऑन ट्रैवलिंग। अगर हम आपका एग्जांपल लें, you have been an inspiration for millions of people across the world and in India and everywhere. आप इतनी फिटनेस की, हमने आज इस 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 इंटरव्यू में फिटनेस को लेकर इतनी बातें की, you keep on travelling a lot, and while traveling you keep on doing sessions, you doing lot of lot of things, you know, you you doing your office work. उस दौरान while travelling how do you maintain your you know fitness regime, how do you maintain that?
दो तरीके रखता हूँ मैं हमेशा। एक, नॉर्मली जिस होटल में जाता हूँ वहाँ पे जिम होता है, तो वहाँ आई मेक श्योर कि मैं वहाँ जिम जरूर चले जाऊँ, वर्कआउट कर लूँ। दूसरा, अगर किसी के पास इतनी सुविधा नहीं है कि वो किसी ऐसे होटल में रह सके जहाँ जिम हो, तो हमारी ना बॉडी में भी बहुत वेट है, बॉडी के वेट से भी आप अपने आप को ट्रेन कर सकते हो, बॉडी के वेट से भी आप बहुत सारी एक्सरसाइज कर सकते हो जो बॉडी के आपको एक्सटर्नल वेट की ज़रूरत ही नहीं है, बस वो आपको सीखने की ज़रूरत है। किसी अच्छे कोच से मिलिए, जिम में जा करके उनसे बोलिए कि आज मैं केवल बॉडी के वेट से अपने आप को ट्रेन करना चाहता हूँ, तो आपको पुशअप्स कराएंगे, बहुत सारी एक्सरसाइज ऐसी कराएंगे, आपको लंजेस कराएंगे, आपको सिटअप्स कराएंगे, कितनी एक्सरसाइज कराएंगे, बहुत तरह के वर्कआउट हो सकते हैं जो आप बॉडी के वेट से ही कर सकते हो। उस दिन आप कोर की ट्रेनिंग कर लो, पेट की ट्रेनिंग कर लो आप, है ना, साइड्स की कर लो आप, ठीक है, ऑब्लिक्स की कर लो आप ट्रेनिंग, बहुत सारी ट्रेनिंग होती है। स्ट्रेचिंग कर लीजिए उस समय। स्ट्रेचिंग का नॉर्मली हम समय ही नहीं देते हैं। हमारे यहाँ तो एक कल्चर है हमारे देश में, लोग जिम जाते हैं, जाके ट्रेडमिल पे भागे, टा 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 टा, उसके बाद वेट उठाया और निकल गए। गलत है। वार्म अप और कूल डाउन करते ही नहीं है भाई। पंद्रह मिनट एक्सरसाइज कम कर लो, चार सेट कम मार लो, पहले वार्म अप करो। क्योंकि अगर बिना मसल को वार्म अप किए आपने अगर उठा लिया, इंजरी हो जाएगी। बाद में कहते हैं और दर्द बैठ जाते हैं जी। <laughs> होएंगे दर्द तो बैठेंगे आपके, अरे मेरी कमर में दर्द बैठ गया जी। क्यों नहीं होएगा? जिस मसल को आज आप ट्रेन करने वाले हो, मान लो आज आपने बाइसेप ट्राइसेप को ट्रेन कर, तो उसका वार्म अप करो, पूरी बॉडी का, फिर स्पेसिफिक मसल का। आज आपने समझो फॉर एग्जांपल लेग्स को ट्रेन करना है, तो पहले पूरी बॉडी का वार्म अप करो, फिर लेग्स का वार्म अप करो। पंद्रह मिनट कम करो जिम, चलेगा, लेकिन वार्म अप करो। बॉडी में एक्सरसाइज से पहले वार्म अप और एक्सरसाइज के बाद कूल डाउन दोनों बहुत ज़रूरी है। जब आप ट्रैवल पे हो तो कम से कम ये कर सकते हो और अपने बॉडी वेट से ही अपने आप को ट्रेन कर सकते हो। और अगर जिम मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है।
I think Doctor Bindra, this will this will help a lot of people, you know, across across India also, कि लोगों को बैलेंस किस तरह से रखना है एक्सरसाइज के दौरान, अपनी बॉडी को रिफ्रेश भी कैसे रखना है, and how to keep the balance between your body ताकि आपको कोई इंजरी ना हो जाए, कोई मसल इंजरी या कुछ और इश्यूज ना हो जाए आपको। Doctor Bindra, one of the last question which I want to know that कि अगर हम फिटनेस को लेकर इतनी बात कर रहे हैं तो क्या लगता है कि सबसे एडवर्स चीज़, सबसे बुरी चीज़ फिटनेस के जो हम बात करें, सबसे बड़ी ऑब्स्टिकल क्या है कि जो लोगों का लेजीनेस है, लाइफस्टाइल है, या ज़्यादा टाइम सोशल मीडिया पे स्पेंड करना और अपने हेल्थ को ना देखना, what do you feel कि आज के सिनेरियो में सबसे बड़ी एडवर्सिटी क्या है अपने आप को फिट रखने में, सबसे बड़ा इश्यूज क्या लगते हैं?
सबसे बड़ी समस्या इंसान के द्वारा पैकेट में बनाया हुआ खाना, बेकरी, बेकरी को निकाल के बाहर फेंक दो, हाथ मत लगाना बेकरी को, और वो खाइए जो मदर नेचर ने दिया है। नेचुरल रहिए, बाजार की नौटंकियों से बच के रहिए, अपने आप ठीक रहेंगे। जितना नेचुरल चलेंगे उतना लंबा।
One very important question in the end in the end doctor Bindra, हमने कई लोगों को देखा है, you know, उनके अपनी अपनी फिलोसफीज हैं वर्कआउट टाइमिंग्स को लेकर। कुछ लोग बोलते हैं कि हम साढ़े चार बजे पाँच बजे you know हम बेड छोड़ देते हैं and we start working on, हम मेडिटेशन करते हैं, हम जिमिंग करते हैं, हम एक्सरसाइज करते हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत सक्सेसफुल हैं ज़िंदगी में और उनका कहना है कि you know we wake up आराम से, हम नौ साढ़े नौ बजे उठते हैं और हम शाम को एक घंटा वॉक करने। As per your observation, as per your experience, what do you feel कि वर्कआउट का अपने शरीर को टाइम देने?
वो आंसर ये कि सुबह का वर्कआउट अच्छा है, आंसर ये कि रात नौ से सुबह तीन के बीच में सोना चाहिए, आपका लिवर डिटॉक्सीफाई हो जाएगा, आपकी बॉडी को रिकवरी सबसे अच्छी मिलती है। ध्यान दीजिए शास्त्र क्या बताते हैं, रात नौ से रात बारह के बीच में सोएंगे, तीन घंटे की नींद आपको छः घंटे का बेनिफिट देगी। रात बारह से रात तीन के बीच में सोएंगे आप तो तीन घंटे की नींद आपको तीन घंटे का बेनिफिट देगी। और तीन बजे से सुबह छः बजे तक सोएंगे, तीन घंटे की नींद आपको डेढ़ घंटे का बेनिफिट देगी। और सुबह छः बजे के बाद अगर आप सोएंगे तो बेनिफिट नहीं देगी, नुकसान कराएगी। इसलिए रूल क्या है? रूल ये है कि आप सुबह समय से उठिए, रात को जल्दी सोइए और वर्कआउट करिए। कभी-कभी काम की जिम्मेदारी के कारण मैं नहीं कर पाता तो उसको एक्सेप्ट भी कर रहा हूँ पूरी ईमानदारी के साथ। दिस इज़ वन एरिया जहाँ पे मैं और काम करने वाला हूँ। ये रिकवरी में बहुत मदद देता है शरीर को, इतना तरोताज़ा और एनर्जाइज कर सकता है। फिर भी इसका बहाना बना के आप बिल्कुल कुछ ना करें वो ठीक नहीं है। शाम को वॉक पे जा सकते हो जाओ, हम्म, ये नहीं कि अरे सुबह सुबह करना है, मैं तो नहीं कि चलो सो जाता हूँ, ना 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 ना, चालू करो। अब आपने आइडियल पूछ लिया है तो आइडियल नहीं कर पा रहे तो बिल्कुल नहीं करूंगा, वो गड़बड़ है।
Thank you so much, Dr. Bindra. It was really an enriching experience to have a conversation with you for our special show, Talk of the Town. I really wish कि आज आपने हमारे व्यूअर्स के साथ जो बातें शेयर की है regarding your health, your fitness regime, your experiences, your journey of your transformation, you have been an inspiration for so many years. आप हिंदुस्तान के साथ साथ विदेशों में भी you have been a stalwart. You inspire millions of people throughout, you know, their journey of life. कि डॉक्टर विवेक बिंद्रा इज सिर्फ एक successful entrepreneur, business coach, motivational speaker के साथ साथ he is a person who has a lot of capabilities and possibilities which he keeps on improving with the passage of time. आपका फिटनेस regime, आपकी transformation is a live example उन लोगों के लिए भी जो 40s की एज में आके ये सोचते हैं कि अब हम एक ऐसी एज में आ गए जहां पर ट्रांसफॉर्म नहीं किया जा सकता। I wish you all the very luck, Dr. Bindra. Wish you a lot of happiness, a good life, happy life and healthy life. Thank you so much for ha-, ha-, for being with us. All the best for your life and for your successful life ahead. Thank you so much, Dr.
बहुत बहुत धन्यवाद।
Bindra.
Lot of power in wishing well for someone, और आपकी इतनी गुड विशेस का मैं धन्यवाद करता हूँ। mhone के सारे दर्शकों का धन्यवाद।